हेलो गाइस, आपको हमारे वीडियोस पसंद आ रहे होंगे। जैसा आज का टॉपिक है कि लेथ मशीन के ऊपर जो टूल्स इस्तेमाल होते हैं, कटिंग टूल्स, उसके बारे में देखेंगे। कटिंग टूल के क्या गुण होने चाहिए, क्या एक्सेप्ट होना चाहिए, वो तो हार्ड होना चाहिए। हार्ड किससे होना चाहिए? जिस मटेरियल के ऊपर इसको इस्तेमाल किया जा रहा है, जिस वर्क पीस के ऊपर इसका इस्तेमाल किया जाता है, उससे ज़्यादा हार्ड होना चाहिए, उससे ज़्यादा इसका घिसाव क्षमता होनी चाहिए, मतलब उससे उससे ज़्यादा फ्रिक्शन वाला सही होना चाहिए कि जल्दी घिसे ना। ये तीन टाइप्स के होते हैं, single point cutting tool, multi point cutting tool और form cutting tools. Single point cutting tool दो टाइप के होते हैं, राइट हैंड कटिंग टूल जो कि कहाँ लगता है, टेल स्टॉक में लगता है। सेकंड है लेफ्ट हैंड कटिंग टूल जो कहाँ लगता है, हेड स्टॉक में लगता है। तो याद होना चाहिए आपको कि अगर पूछ ले कि राइट हैंड कटिंग टूल कहाँ लगता है और लेफ्ट हैंड कटिंग टूल कहाँ होता है, तो आप इसका आंसर दीजिएगा। Multi point cutting tool, multi point cutting tool हमेशा जो है दोस्तों टेल स्टॉक में ही लगता है, जैसे रीमर, ड्रिल, ड्रिल बिट्स। तीसरा है फोम कटिंग टूल, ये इनके टाइप्स हैं। सिंगल पॉइंट कटिंग टूल ये इस तरह का दिखता है, पीछे का हिस्सा इसके शैंक होता है, नीचे का वाला हिस्सा इसका बेस होता है। ये जो दिख रहा है ये फ्लैंक होता है, ये भी फ्लैंक होता है। और जिस हिस्से से चिप्स जो रिमूव होती है, कटती है, जिस हिस्से से चिप्स होते हुए जाती है, जिसे फेस बोला जाता है। ऊपर की तरफ ये दिख रहा है आपको, ये अपने एज होती है, ये भी एज होती है। इस एज को बोला जाता है साइड कटिंग एज एंगल। और साइड कटिंग एज एंगल के नीचे का जो फ्लैंक है उसे बोलते हैं major flank. End cutting edge के नीचे का जो फ्लैंक होता है इसे बोलते हैं माइनर फ्लैंक। दोस्तों पॉइंट का मतलब ये नहीं है कि किसी एक पॉइंट से ये कटिंग कर रहा है, ऐसा नहीं होता इसके अंदर। इसमें यह है कि पर्टिकुलर एक टाइम पर कोई एक एज काम में आ रही होती है। ये पॉइंट होता है, इसे बोलते हैं कटिंग पॉइंट, और अंदर का जो ये रेडियस बनी जाती है इसे बोलते हैं नोज रेडियस। नोज रेडियस दोस्तों जितना ज़्यादा अधिक होती है, अपना जो वर्क पीस है उसके ऊपर फिनिशिंग उतनी अच्छी होती है। नोज रेडियस जितनी ज़्यादा अधिक होती है उतनी ज़्यादा हमें फिनिशिंग मिलती है, और जितना नोज रेडियस कम होती है उतना ही हमें रफ में मिलता है। मेनली 0.4 mm कम के लिए लेते हैं, 0.4 mm, और ज़्यादा मैक्सिमम करनी है तो 1.5 mm के आसपास इसकी नोज रेडियस रखी जाती है। तो आप अगर ये नोट कर रहे हैं दोस्तों तो कॉपी पेन लेके इसको ज़रूर नोट करिए, क्योंकि ये एक बार में आपको समझ में शायद ना आए, तो आप लोग इसको नोट करिए या वीडियो को आपको बार बार देखने की ज़रूरत पड़ेगी। इसकी जो दोस्तों ये शेप बन रही है, जो फ्लैंक जो है वो फ्लैंक स्ट्रेट नहीं है। स्ट्रेट का मतलब सीधे नहीं है, ये अंदर धंसे हुए हैं, ये ऊपर से नीचे कहाँ अंदर की ओर धंसे हुए हैं। इसी तरह से ये भी धंसे हुए हैं। इनका धंसने का कारण ये होता है कि जो चिप्स निकलती हुई होती है दोस्तों, वो चिप्स यहाँ से होते हुए आपके डायरेक्ट बाहर गिर जावे, ये वर्क पीस पे ना गिरे। जब हम इसको फिनिश जो सरफेस हो रही है, फिनिश सरफेस पे ये ना गिरे, तो ये इनका कुछ ना कुछ झुकाव पे, इनके कुछ ना कुछ स्लोप पे बनाए जाते हैं। तो स्लोप पे बनने की वजह से इनमें एंगल फॉर्म हो जाते हैं, एंगल बन जाते हैं। तो उन्हीं एंगल के बारे में हम आगे अब देखेंगे।
तो यहाँ पर जो अपने वर्क पीस देखा था, हम इसे टॉप व्यू से देख रहे हैं, ऊपर से देख रहे हैं। तो हमें एक तो ये फेस दिखेगा, ये फेस दिख रहा है, और एक ये हमें शैंक दिखेगा। तो यहाँ पे किस तरह का क्या हो रहा है ये कि हमने दो लाइन ड्रॉ कर ली, एक ऐसी वर्टिकल लाइन और एक ये हॉरिजॉन्टल लाइन। तो वर्टिकल लाइन के साथ में जो एंगल बनता है उसे हम बोलते हैं एंड कटिंग एज एंगल, और जो हॉरिजॉन्टल जो क्षैतिज रेखा है उसके साथ में जो बन रहा है एंगल उसे क्या बोला गया है, side cutting edge angle. Side cutting edge angle क्यों बोला गया है यहाँ पे, क्योंकि ये जो एंगल बना रहा है वो साइड एज के साथ में बता बना रहा है। दोस्तों अभी अगर ऊपर से देखेंगे तो ये बात हो रही है इसकी, ये जो है ये वाला पॉइंट है वो इस पॉइंट की यहाँ पे बात हो रही है जो कि क्या है, साइड है, साइड कटिंग एज। तो साइड कटिंग एज के साथ में कौन सा एंगल बनेगा, साइड कटिंग एज एंगल। ये ये कौन सा था, ये था अपना एंड कटिंग एज। ये क्या था, एंड कटिंग एज। तो उसके साथ में क्या बना रहा है, एंड कटिंग एज एंगल, ठीक है। अब बात ये आती है कि इसे ऊपर से हम देखने पर इस तरह से दिख रहा है ये अपन को, ठीक है। तो ये एंगल इसलिए बनाए जाते हैं कि इसके यहाँ से जो है वो जो वर्क पीस से निकलने वाले चिप्स है उनको जगह मिल पाए बाहर निकलने की। सेम टू सेम इसका भी यही कॉन्सेप्ट रहता है। तो आपको याद होना चाहिए कि साइड कटिंग एज एंगल और इनका क्या मतलब होता है कि इनको क्लियरेंस प्रोवाइड करवाता है। तो क्वेश्चन अगर आप तो पूछ ले या एग्जाम में आ जाए कि इनका क्या यूज़ होता है तो आप बता सकते हो कि क्लियरेंस प्रोवाइड करवाता है। अगला क्वेश्चन, अगला जो टूल एंगल है उसके बारे में देखते हैं। इसे हम अगर साइड से देखें या सॉरी फ्रंट से देखें, हम यहाँ से सामने से देखेंगे तो यह जो एंगल आपको दिख रहा है फॉर्म होते हुए, जो स्ट्रेट लाइन आ रही है हम इसे खींच लेते हैं इस तरह से, और यहाँ से जो एंगल फॉर्म हो रहा है इसे बोलते हैं बैक रैक एंगल, इसे बोला जाता है लीप एंगल, और इसे बोला जाता है फ्रंट क्लियरेंस एंगल, ठीक है। बैक एंगल जो होता है वो टूल लाइफ को इंक्रीज़ करता है। टूल लाइफ को इंक्रीज़ करने के एक कारण क्या होता है, इसमें जो चिप फॉर्म होते हैं, जो चिप बनते हुए निकलते हैं दोस्तों, वो इस तरह से मुड़कर बाहर की ओर गिरते हैं। तो होता यह है, अगर बैक रैक एंगल बोलते हैं इसे या एंड बैक एंगल भी बोलते हैं इसे, अगर ये ना हो तो इसकी टूल लाइफ क्या हो जाएगी, बहुत ज़्यादा कम हो जाएगी। तो उसका एंगल आप बढ़ा दो तो इसकी टूल लाइफ इंक्रीज हो जाती है। वो इसलिए होती है दोस्तों क्योंकि यहाँ जो ये चिप्स फॉर्म होते हैं, चिप्स निकलते हैं तो बहुत ही ज़्यादा हीट जनरेट होती है। हीट जनरेट होने की वजह से जो चिप्स के ऊपर इस टूल के कार्बन चिपकने लगते हैं, इस कार्बन जो ये कार्बन है इनके ऊपर चिपकने लगता है और इससे इसकी स्ट्रेंथ कम होने लग जाती है, किसकी, कटिंग टूल की। तो इससे बचने के लिए हम जितना ज़्यादा रेक एंगल या बैक एंगल देंगे उतना ही टूल लाइफ इंक्रीज होगी। तो एक क्वेश्चन ये उठता है कि इसको हम पूरा ही क्यों ना बहुत ही ज़्यादा इसको स्लोप दे दें, लेकिन ऐसा नहीं होता है दोस्तों, क्योंकि एक लिमिट के बाद में जित बैक रेक एंगल आप बनाओ बढ़ाओगे तो वह इसको नुकसान करने लग जाएगा। ऐसा माना गया है कि 10 से 15 डिग्री के एंगल पे ये बहुत अच्छा काम करता है। मैक्सिमम 15 डिग्री के एंगल पर ये बहुत अच्छा काम करता है। कौन? Back rake angle.
ठीक है दोस्तों, नीचे का जो दिख रहा है क्लियरेंस एंगल, जैसे नाम से प्रोवाइड हो रहा है, ये क्या करता है, क्लियरेंस देता है कि जब इसको चलाया जाए तो वर्क पीस और टूल के बीच में कुछ गैप रहे, जिससे इतना ज़्यादा हीट जनरेट ना हो, इतना ज़्यादा रबिंग प्रोसेस ना हो। दोस्तों इसको बताने से पहले हम बैक रेक एंगल की यहाँ बात कर लेते हैं ज़रा। बैक रेक एंगल जो होते हैं वो दोस्तों तीन टाइप्स के होते हैं, एक होता है पॉजिटिव, एक होता है न्यूट्रल या जीरो रेक एंगल और नेगेटिव रेक एंगल। ये उसी का टाइप दिए हुए हैं मेरे नीचे दोस्तों। तो यहाँ पर होता क्या है दोस्तों, ये क्यों बनाए गए हैं रेक एंगल्स अलग अलग में, कि जो नेगेटिव रेक एंगल है वो बनाया गया है दोस्तों डक्टाइल मटेरियल के लिए, मतलब जिसके अंदर जब इसको यूज़ किया जाए तो चिप्स जो है वो लंबे लंबे चिप्स निकले, तो इसके लिए हम बनाया गया है यहाँ पे नेगेटिव रेक एंगल। क्वेश्चन ये पूछता है आपसे कि नेगेटिव रेक एंगल जो है वो किस कौन से मटेरियल पे इस्तेमाल किया जाता है, तो आपका आंसर होगा डक्टाइल मटेरियल। और अगर पॉजिटिव रेक एंगल पूछे आपसे, पॉजिटिव रेक एंगल जो ये बन रहा है ये पूछे आपसे, तो आप बनाओ बताओगे उसको ब्रिटल मटेरियल, क्योंकि ब्रिटल मटेरियल में होता यह है कि जो चिप्स निकलती नहीं है वो एक्चुअली टुकड़ों के फॉर्म में निकलती है, टूट जाती है। यहाँ पर है न्यूट्रल रेक एंगल या जीरो रेक एंगल जो किन मटेरियल में काम आता है, जैसे पीतल वगैरह में, ब्रॉन्ज वगैरह में, जो नॉर्मल जो नर्म होते हैं उनमें ये काम आता है। क्वेश्चन आपको ध्यान रखना है दोस्तों कि किस तरह क्वेश्चन बनता है कि कौन सा वाला एंगल किस वाले मटेरियल के लिए यूज़ होता है। तो हमारा ये टॉपिक था यहाँ पर क्या था, टूल एंगल। टूल एंगल के अंदर हमने दो चीज़ें देख ली है यहाँ पे, और हम इसको देखेंगे अब यहाँ से एंड व्यू से। ठीक है, अब यहाँ पर वही चीज़ हुई कि मैंने इसको क्या करा है कि दो लाइन इस तरह से खींच दी है, ये झुके हुए होने के कारण दो एंगल इसने बना दिए हैं, एक है साइड रेक एंगल और नीचे वाला क्या बना रहा है, साइड क्लियरेंस एंगल या साइड रिलीफ एंगल। जैसे रिलीफ से नाम पता चल रहा है, क्लियरेंस से नाम पता चल रहा है कि ये क्या करता है, इसके अंदर इसको रिलीफ प्रोवाइड करवाता है। यहाँ पे रिलीफ का मतलब ये है कि हीट जो जनरेट होती है उसको चिप्स जो है इससे ज़्यादा इसे घिसते हुए ना निकले। साइड रेक एंगल का भी यही यूज़ होता है दोस्तों। तो होपफुली आपको दोस्तों वीडियो पसंद आ रही होगी, तो प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब आप ज़रूर करिए। कुछ एक्स्ट्रा नोट हम आपको बता देते हैं। सिंगल पॉइंट कटिंग टूल का जो इस्तेमाल होता है वो दो तीन अलग अलग तरीके इसमें होता है। जैसे ये आपको दिख रहा है जॉब है, इस जॉब के ऊपर हमने टूल इस्तेमाल कर रखा है। अब टूल इस्तेमाल करने के भी दो तरीके होते हैं दोस्तों, एक होता है ऑब्लिक ऑर्थोगोनल कटिंग और एक होता है यहाँ पर ऑब्लिक कटिंग। ऑर्थोगोनल कटिंग में अंदर क्या होता है दोस्तों कि ये जो इस तरह से चल रहा है, ठीक है, अंदर की ओर इसको हम क्या कर रहे हैं, स्पीड दे रहे हैं, ठीक, स्पीड देते हुए और इसका कटिंग एज के बीच में अगर 90 डिग्री का एंगल है तो वो ऑर्थोगोनल कटिंग कहलाता है। और 90 डिग्री के अलावा कोई भी एंगल हो, जैसे ये दिख रहा है आपको, ये अपना दिख रहा है, तो ये कुछ भी एंगल है लेकिन 90 डिग्री नहीं है, तो ये क्या कहलाता है, ऑब्लिक कटिंग। ऑर्थोगोनल कटिंग ये दिख रहा है बिल्कुल स्ट्रेट, ये अपना टूल है, स्ट्रेट चला हुआ आ रहा है, आगे की तरफ मोशन हो रहा है। मोशन का मतलब यहाँ की कटिंग स्पीड, ये कटिंग स्पीड ये है और जो कटिंग टूल है उसका एज ये है। तो इन दोनों के बीच में 90 डिग्री फॉर्म हो रहा है, इसे बोलते हैं ऑर्थोगोनल कटिंग। और 90 डिग्री के अलावा और कुछ भी होता है तो उसे हम बोलते हैं यहाँ पे ऑब्लिक कटिंग। सेम प्रोसेस ये भी है। इसके बारे में और चीज़ बता देते हैं आपको कि ये जो एरिया दिख रहा है आपको, ये वाला जो आपको दिख रहा है हिस्सा, इसे बोलते हैं हम क्लियरेंस एंगल या साइड कटिंग एज एंगल। ये जो कटिंग जो हो रहा है ना, ये ये जो कटिंग जो आ रही है ये वाली, इसे हम बोला जाता है साइड कटिंग एज और इसे बोला जाता है end cutting edge. End cutting edge को हम यहाँ पर मेन कटिंग एज भी बोलते हैं। होपफुली दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होगी। मिलते हैं दोस्तों।